गाइस, आप लोग का स्वागत है मेरे ब्लॉग पे। तो मेरा नाम कौशिक, चलो शुरू करते हैं।
आज का
इतना पता चला कि गाइस फैमिली में ना मम्मी पापा ना होने से ना कोई भी अपना नहीं होता है। मैंने समझा, मेरा अभी पाँच साल हो रहा है, मेरा पापा गुजर गया था दो हज़ार अठारह में, मेरा पापा गुजर गया था। और मेरा मैं बारह साल दस साल बारह साल का था तब मेरा मम्मी गुजर गया था, ठीक है। तो उसके बाद मैंने जब पापा मेरे को छोड़ के चला गया ना, तभी मेरे को ऐसा लगा कि मेरे सामने कोई भी नहीं है अपना, क्योंकि मैंने रियलाइज किया कि जब मेरा पापा गुजर गए उसके बाद मेरे को पूछने के लिए मेरे फैमिली से कोई मेंबर नहीं आया। तब पता चला कि अपना मम्मी पापा ना होने से ना तो फैमिली का कोई भी मेंबर तुम्हारा साथ होने वाला नहीं है, क्योंकि तुमको पहचानता है कौन? तुम्हारा पापा को ही पहचानता है। जैसे कि मेरे पापा को पहचानते थे लोग, तो उसी तरह फैमिली मेंबर भी आता था मेरे पापा के पास। मेरे को कोई पहचानता ही नहीं है, मेरा कुछ स्टेटस ही नहीं है, मेरे पास पैसा ही नहीं है, तो मेरे पास आएगा कहाँ से, तो है कि नहीं। तो उसी तरह तो मैंने समझा कि करना है, इतना करना है ना, फैमिली को दिखाना है साला कि मैं भी कर सकता। हम भी एक लड़का है, मैं घर का बड़ा लड़का हूँ, मैं घर का पूरा जिम्मेदारी सब कुछ मेरे ऊपर है। दो हज़ार अठारह के बाद जब मेरा पापा चला गया, चल बसे, तो मेरे को घर का सब जिम्मेदारी मेरे को लेना पड़ा। तो इसीलिए थोड़ा मेरा हिल गया था मैं, कोई बात नहीं, अभी संभल गया हूँ, अभी आ गया हूँ अपने जगह पे। अभी इतना माइंड भी स्ट्रांग कर लिया हूँ कि क्या करना है क्या नहीं करना है, सोच और समझ दोनों हो चुका है, क्योंकि तब नहीं था, तब मैं नया था, नुबड़ा था। तो अभी अभी थोड़ा प्रोनेस हो गया हूँ, तो इसीलिए पता है कि कब क्या करना है, किसके कौन सा करने से तुम्हारा बाद में जाके वक्त बदलने वाला है, ये पता चल गया है। तो इस साल मैं दो हज़ार छब्बीस से ये जो बगान है, इस बगान को भी शुरू करूंगा, आप लोग को दिखाऊंगा। मैंने आप लोग को एक बगान का ट्रिप दिखाया था ना, दिखाया था ना कि सात महीना पैसा देती है, तो उसी तरह ये बगान से मैं कमाऊंगा। तो आप लोग को बताऊंगा भी कि मैंने महीने महीने में कितना काम किया, कितना इनकम किया है, आप लोग को दिखाऊंगा। आप लोग बने रहो सिर्फ मेरे चैनल पे, हाँ, क्योंकि मैं आप लोग को जो बताता हूँ ना, ये सब बातें मैंने आज तक यूट्यूब में देखा नहीं किसी को बोलते हुए। मैंने मनोज दे को, बहुत सी ब्लॉगर को देखता हूँ। हाँ, मैं चाहता हूँ मैं कुछ कर रहा हूँ तो जनता भी देखे, वो लोग भी, कोई लड़का हो जो मेरी मेरे मैं जो बातें बोलता हूँ उसको दिल पे लगे और वो करना शुरू करे, क्योंकि मैं हर दम चाहता हूँ कि अच्छा हो यार, क्योंकि मैं पैसे से पैसे से पैसा से मैं कुछ नहीं कर सकने से भी आदमी का, मैं अपना हाथ और पैर से मैं इंसान का भला करना जानता हूँ। मैंने बहुत ही इंसान को भला किया है। जितना भी हो हेल्प के टाइम पे हेल्प करो यार, पैर हाथ से हेल्प करो, पैसा से पैसा हर वक्त पैसा नहीं मांगता है। तुम अगर सामने भी जाओगे ना, उसके सामने भी जाके खड़ा होगे ना, तब भी वो बोलेगा हाँ ये पैसा से हेल्प नहीं किया, वो आके इंसान तो मेरे को हेल्प किया ना। उसी तरह आप लोग हेल्प करना सीखो। इस जिंदगी ये इंसान का नेचर ही है हेल्प नेचर, क्योंकि हम लोग हम एक इंसान है, आप वो आप भी एक इंसान ही हो, तो इंसान को इंसानी जरूरत पड़ेगा, कोई जानवर जरूरत नहीं पड़ेगा, ठीक है। जानवर इंसान के बीच में तो नहीं आएगा, इंसान शायद जानवर को खा लेगा, लेकिन इंसान के बीच जानवर कभी नहीं आता है। इंसान इंसान ही होता है, जानवर जानवर ही होता है। इंसान को हरदम प्यार करो, खुश रहो यार, किसी को हेट मत दो, किसी को अवॉइड मत करो, खुश रहो जिंदगी में यार। और क्या है, खुश रहने का है, हरदम खुश रहना है और जिंदगी में कुछ करना है करो, अपना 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 जज्बा रखो, करने का हुनर रखो, अपना सब कुछ अपना रखो, क्योंकि खुद के अंदर झांक के देखने से तुम्हारा कोई नहीं होने से भी तुम्हारा मम्मी पापा तुम्हारा साथ है वो, लेकिन तुम याद रखना, क्यों बता रहा हूँ पता है, क्योंकि तुम्हारा मम्मी पापा ही तुम्हारा जीवन दिया है, तो तो वो तुम्हारा, तुम उसके झांक के देखो, तुम्हारा मन के अंदर तुम उसको एक बार फील करो, तो फील करोगे जब ना तुम्हारा मम्मी पापा तुम्हारा सामने होगा। तुम फील करना तुम्हारा वो जरूरी है, तुम फील करोगे तो तुम पाओगे, है कि नहीं। तो इसीलिए थोड़ा इसको ठंडा रखना, तभी जाके काम होएगा, क्योंकि हंसो, जिंदगी में खुश रहो, ये बात हरदम याद रखने का, क्योंकि ये है ना, ये दिल, ये दिल खुश रहता है, ये दिल को हर वक्त खुश रखना और हम लोग का जो फेस है ना, फेस वैल्यू बनाए रखने के लिए मुंह पे स्माइल हर वक्त जरूरी होता है, ठीक है। स्माइल अगर तुम बरकरार रख पाओगे तो जिंदगी में तुम्हें आगे बढ़ने के लिए कोई भी रोक नहीं पाएगा। यहाँ पे जिगर, यहाँ पे जिगर, यहाँ पे स्माइल, और चलो आगे निकल पड़ो रास्ते पे। कौन देखता हूँ, कौन भोसड़ी के आके रोकेगा तुम्हें, देखता हूँ साला निकल भोसड़ी के बाहर, चल जिंदगी में कुछ करना है, चल कौशिक आगे चल।